सर्दियां आते ही मूली बहुत ज्यादा मार्केट में बिकने लगता है। आपने सोचा है क्यों? क्योंकि सर्दियों में मूली खाने के बहुत सारे फायदे मिलते हैं। ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, आपके डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है, इम्यूनिटी के लिए बहुत अच्छा होता है। जी हाँ, तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मूली खाने के फायदे क्या हैं और कुछ नुकसान भी हो सकते हैं जिसके बारे में हमें जानना जरूरी है। हाय, मेरा नाम है मेघा और आप देख रहे हैं nbt life. मूली में फाइबर की बहुत अच्छी मात्रा होती है और फाइबर आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है। मूली में जो डाइजेस्टिव जूस और एंजाइम्स पाए जाते हैं वो आपके पाचन तंत्र के लिए बहुत अच्छे होते हैं। कब्ज की प्रॉब्लम हो या Gas की प्रॉब्लम हो, अपच की प्रॉब्लम है, उससे छुटकारा दिलाते हैं। साथ ही मूली में विटामिन सी की भरपूर मात्रा होती है, तो आपको जो भी वायरल इन्फेक्शंस होते हैं जैसे कि सर्दी, खांसी, बुखार, जुकाम या फिर गले में खराश, तो इन सभी से मूली आपको बचा करके रखता है। इसके अलावा मूली में एंटीऑक्सीडेंट की भी काफ़ी अच्छी मात्रा होती है जो आपके स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन हेल्दी और ग्लोइंग नजर आए तो आप अपनी डाइट में मूली को शामिल कर सकते हैं। इसके साथ ही मूली मेटाबॉलिज्म के लिए भी बहुत अच्छा होता है, स्पेशली वेट लूज करने के लिए। अगर आप चाहते हैं जल्दी से वजन कम करना तो आप अपनी डाइट में मूली शामिल कर सकते हैं। इसमें फाइबर की अच्छी मात्रा होती है तो ये आपके जो भूख लगने की क्षमता है उसे कंट्रोल करता है। इससे आपका पेट जो है वो फुल रहता है, आपको बहुत जल्दी जल्दी भूख नहीं लगती है। इसके साथ ही मूली में पोटेशियम की बहुत अच्छी मात्रा होती है तो ये आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है, आपका बीपी बहुत ज़्यादा हाई नहीं होने देता है। साथ ही मूली में नेचुरल शुगर पाया जाता है तो ये ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करने में अच्छा होता है। जिनका बहुत जल्दी ब्लड शुगर लेवल स्पाइक हो जाता है तो वो मूली खा सकते हैं, क्योंकि ये जल्दी से स्पाइक नहीं करता, ये धीरे धीरे शरीर में फैलता है। तो ये भी मूली के बहुत अच्छे फायदे हैं। अब हमने बात कर ली कि मूली खाने के क्या-क्या फायदे हैं। अब आते हैं नुकसान पर, क्योंकि इसके बारे में भी जानना जरूरी है। देखिए, अगर मूली को हम बहुत ज़्यादा मात्रा में खाते हैं तो इससे Gas, अपच और कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। इसमें कुछ गैस्ट्रोजेनिक कंपाउंड्स होते हैं जो अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है या पेट से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम रहती है तो उन्हें स्पाइक कर सकते हैं, उन्हें ट्रिगर कर सकते हैं। साथ ही जिन लोगों को थायराइड है उन्हें मूली खाना अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि जैसा हमने आपको बताया इसमें कुछ गैस्ट्रोजेनिक कंपाउंड्स होते हैं जो शरीर में Gas के लेवल को बढ़ा देते हैं, तो थायराइड वाले जो पेशेंट्स हैं वो मूली खाना अवॉइड करें। और जैसा कि हमने आपको इसके फायदे में बताया था कि ये आपके ब्लड प्रेशर को कम करता है, कंट्रोल में रखता है, तो जिन लोगों का बीपी पहले से ही लो रहता है उन्हें भी मूली खाना अवॉइड करना चाहिए। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें मूली से एलर्जी होती है, जिसके बाद उनके स्किन में अलग-अलग रिएक्शंस होने लगते हैं, फेस पे बहुत सारे पैचेस आने लगते हैं, तो वैसे लोग भी मूली खाना अवॉइड करें। और अगर उनको कोई भी थोड़ा बहुत रिएक्शंस दिखाई देते हैं तो तुरंत डॉक्टर से कॉन्टैक्ट करें। साथ ही अगर आपको Gas की प्रॉब्लम रहती है, अपच की प्रॉब्लम रहती है, तो वो लोग भी मूली खाना अवॉइड करें। अब सबसे ज़रूरी सवाल कि हम मूली को कैसे खाएं, तो देखिए सबसे बेस्ट तरीका तो है आप चाहें तो मूली का पराठा बना करके खा सकते हैं, मूली की सब्जी खा सकते हैं या फिर मूली को सैलेड के रूप में भी कंज्यूम कर सकते हैं। हालांकि अति किसी चीज़ की अच्छी नहीं होती है, तो लिमिटेड खाएं, सावधानी बरतते हुए खाएं। तो आई होप आपके लिए ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही होगी। ऐसी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल nbt life को सब्सक्राइब करना ना भूलें।